वेलकम बाट तो चैनल गईज मेरा नाम है पंकच और आप देख रहे हैं दे काटलिस्टर पंकच तो क्या आप भी एक नई साइकल खरीदना चाहरे हैं और आप कन्फूजड हैं कि आपको एक सिंगल स्पीड साइकल खरीनी चाहिए या फिर एक गेर ड्वाली साइकल खरीनी अब बढ़ते हैं सीधा वीडियो के अंदर अब एक गेर साइकल में थोड़े जादा कॉंपोनेंट्स होते हैं कहने का मतलब है आपके हैंडल बार के उपर लगे होंगे शिफ्टर उसका जगब नीचे जाएंगे तो भाई आपकी पेरों में होते हैं पेडल्स और ये जु प्रीवीड के वूपर अब जब इतने सारे सारी प्रेट अजाते हैं तो इन सारे सारे होगे साइक अंधर पर नहीं फीजार सेखन होथा है तो स्टार्टिंग में मेरे पास भाई 2-3 साल था कि एक सिंगल स्पीड हर्कुलस की साइकल हुआ करती थी उसके बाद भाई मैंने एक एवरेज क्वालिटी की एटलस कमपनी की साइकल मेरे पेरेंट्स नहीं को दिलाई थी और फिर भाई मेंको एक काफी अच्छी ब्रांट क पहुँच सकते हैं जादा एक्स्ट्र पावर को अपलाए करके और एक्स्ट्र स्पीड को अटेंड कर सकते हैं तो यहीं मेजर बेनिफिट होता है एक गेर साइकल का अड़ इसे आप एक और तरीकी के एसांपल से आपको समझा सकता हूँ कि जैसे आप माउंटेल्स में आपकी पावर कम लगेगी आप कम ताकत लगाएंगे और इसली अफिल में अपनी स्ट्र को चड़ा पाएंगे तो यह एक मेजर बेनिफिट होता है इससे आपका के बड़ता है और बेसिक चीजों में समझाओ तो एक मिनट के अंदर आप कितने पेडल कर सकते हैं इससे होते हैं अब बात करें एक सिंगल स्पीड साइकल की एक सिंगल स्पीड साइकल का मतलब यही है कि इसमें केर्स नहीं लगे होते हैं बट इसमें भी भाई दो तरीके की सिंगल स्पीड साइकल होती है एक जो नॉर्मल साइकल होती है जो कि हड़ जगा आपको देखने हो मिल brakeless cycle भी बोल सकते है कि since इसमें इतने सारे components नहीं होते है single speed cycle का जो price है ये काम होता है एक gear cycle जहाँ 15-20,000 से अच्छे brand की अच्छे components वाली शुरू होती है भई पर एक अच्छे brand की single speed cycle होगी ना ये 10-15,000 रुपे में आके खतम हो जाती है तो इतना सादा भई फारक होता है एक single speed और एक gear cycle के अंदर अब बात करते हैं भई cycle की maintenance के बारे में कि कितना खर्चा लग जाता है एक cycle को maintain करने में सब सहले बात करते हैं एक single speed cycle के बारे में since इस cycle में इतने जादा components नहीं होते हैं अगर आप इसमें basic maintenance भी करते रहते हैं तो भी काम चलता ही है और इसको regular maintenance की इतनी जादा जरूरत नहीं पड़ती है महीं पर बात करें भई एक gear cycle के तो gear cycle में भी अगर आप basic maintenance follow करें उससे जादा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है अब basic maintenance के बारे में आपको जाना है तो इस topic के बारे में मैंने एक detail वीडियो अपने चाल के उपर upload कर रहे हैं जिसका link आपको description में देखने हो मिल जाएगा अब gear cycle में लगे होते हैं भाई बहुत सारे components जैसे की shifter, front derailer, crankset, bottom bracket, rear derailer ये सारी चीज़े ना guys wear and tear की वज़ए से खराब हो जाती है अगर इन चीज़ों में से एक भी component आपको खरा हुआ वाकि पूरी cycle चलना ही बंद हो जाएगी तो इस वज़े से kind of a gear cycle maintain करने के लिए थोड़ी expensive पड़ती है अब बात करते हैं भाई comfort के बारे में, एक mountain region में, एक flyover में, एक uphill वाले time पे चलाते हैं तब भाई आपको काफी जादा ताकत लगानी बढ़ती है होता है एक single speed cycle के लिए तो अगर आप अपनी cycle comfortably हर तरीके की terrain में चलाना चाते हैं तो इसके लिए भाई मैं आपको एक gear cycle ही recommend करूँआ and speed की बात करें तो definitely भाई gear cycle में आपकी जादा speed होती है क्योंकि एक particular chainring में आप एक x amount of speed attain कर लेते हैं उसका अगर आपको और speed सीए तो फिर आप अपने और higher gear में जाके और जादा speed ले सकते हैं वहीं पे एक single speed cycle में आप एक ही particular chainring में एक ही gear level पे रहते हैं तो उससे जादा speed भाई आपकी हो नहीं सकती है and since comfort की बात हो रही है speed की बात हो रही है तो long distance अगर आपको riding करने है ना तो यह geared cycle में ही possible है single speed में भी आप कर सकते हैं बट वह इतना comfortable नहीं रहेगा and उस पर आपकी जादा ताकत लगीगी and जहां पर आप पहुँचोंगे वहां पर आप भाई budget एक single speed cycle हमेशा सस्ती ही मिलेगी एक gear cycle के comparison है तो अगर आप जाधा spend नहीं करना चाहते है आप first time in cycling में आप चाहते हैं कि पहले मैं देखू एक cycle को चला कि क्या मैं इससे continue करूँगा या फिर नहीं तो आप एक single speed के साथ जा सकते हैं but अगर budget आपका एक issue नहीं है तो definitely guys मैं आपको recommend करूँगा कि एक gear cycle के साथ आपको जाना चाहिए next point आता है भाई use case क्या है क्या आप एक commuting purpose से cycle लेना चाहते हैं अगर आपका distance बहुत जादा है तो इस case में भी मैं आपको एक gear cycle recommend करूँगा distance इतना जादा नहीं है आपको short rides कभी कभी करनी है तब आप single speed cycle के साथ जा सकते हैं but अगर आपको long distance riding करनी है आपको sunday rides करनी है अपने friends के साथ आपको हर तरीकी की trail ride भी करनी है अलग-अलग terrains पर अपनी cycle को चलानी है तब भी मैं आपको एक gear cycle ही recommend करूँगा and जब आपको यह decide हो जाए and जो आपका particular budget segment है न जिसमें आप cycle ढूंड रहे हैं तो उसके बाद आप मेरे channel के अंदर मेरे सारी videos को देख सकते हैं and उससे आपको पता लग जाएगा कि कि इस particular cycle को आपको खरीदना चाहिए and at the end एक और confusion आ सकती है कि आपको एक सस्ती gate cycle लेनी चाहिए या फिर एक महेंगी gate cycle खरीदनी चाहिए अब अगर आप एक अच्छे brand की अच्छे components वाली cycle को खरीदेंगे वो हमेशा long term के हिसाब से कम खराब होगी त्यादा अच्छा comfort आपको provide करेगी अगर उसका अच्छा brand है तो brand value की वज़े से जब आप चलाओगे तो आपको अच्छी feeling आईगी and उसके साथ ही सातना अगर वो अच्छा brand होगा तो आने-आल आपको मेरी निव वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी अगर आपको कोई doubt है या कोई confusion है नीचे comment section आप मेरे से पूर सकते हैं मैं आपको रेपलाय के नहीं के पूरी कोशिश करूँगा and आप में इसे इंस्सेग्राम में भी follow कर सकते हैं and आप मेरे facebook page को भी like कर सकते ह आपे भी आपकी साइकिंसे रिले टेट पर्स टालते रहता हैं on a regular basis and that is it guys for this video. मिरा आम है Pankaj and आप गदेखरे हैं देखरें देखरें पणकच एक टिर लु belang Taj टिर ने में यूए नेक्स वांडौं किरह यू झाल